हमने जो आपका दिल दुखाया उसका बदला आपने हमसे हमेशा के लिए दूर जा कर लिया हसीना जी हमें अभी विश्वास ने हो रहा है कि आप नहीं हो हमारे बीच अनु भाया आप कुछ दून रहे है नेये कुछ भी तून हैं बताई ये हमको अंपका मदद करते नहीं नहीं, हम सच कह रहे हैं भेना, वो कुछ नहीं डून रहे थे दरअसल जब असीना जी के काबिन में आये तो उस दुख का अपरात बहुत थोड़ा पड़ गया नहीं भाया, आपने आपने वो मजबूरी में किया था, वो आपका मर्जी नहीं था नहीं भेना, कोई भी वजय किसी मासूम का दिल दुखाने के पाप को कम नहीं कर सकता गुनेगार तो हम हैं ही असीना जी के, इस योग ये तो नहीं लेकिन ये सोचा था कि कभी उनसे भेंट होगी तो अवश्या शमा मांगने का प्रयास करेंगे उनसे इसलिए यहां उनके एहसास से माफी मांगकर अपने मंद का बोच हलका करने आये थे बोच तो हम भी लेकर चल रहे हैं न भाईया अज इतना समय हो गया मैडम सर को गए हो यह और हम उनके कातिलों तक अभी तक बहुच ही नहीं पाएं कि अवे क्या ना Кडचा ना तुकडा तुकडा कर देंगे उन लोगों का ऐसा तुकडा करेंगे ना कि उनका अंतन शंसकार भी तुकडा में होगा देखना भईया हमारे अंदर जो यह यह तेजाब है न यह तभी शान्त होगा जब उनका राख देखेंगे अपनी आखों के सामने अपर आप यह सब कैसे करेंगी वाइना हमें पता चल गया वो चीज जिसके वज़े सुनोंने माडम सरका वो चीज के बारे में हमें पता चल गया है वो चीज पता का है वो एक मिनन पही आये जी इसी फक्त आप सरकारी दर्फतर चले जाए और देखिये यह उर्मिला कॉन से आया हंगा मामा चाने के मूर में गई है वहाँ हम बस हम बात करते हैं ठीक है हम बात करते आप खबराइए मत ठीक है अनुभी हम एक जरूरी कॉल करने हम आप हम आते हैं मापिसा आप वैसे हम भी निकल रहे से अभी अच्छा तो फिर आप रात को खाने भी मिल रहे है ना वो हम बाद में देखेंगे, पहले आप अपनी ड्यूटी तो निभाई है, जेहन. जी, जेहन. करिश्मा सिंग की बातों से लग रहा है कि अब इन्हें भी डिस्क के बारे में पता चल चुका है. इतने सारे सवाल, जवाब किसी एक कभी नहीं. एक ही है, जिसके जरिये इन सारे सवालों के जवाब तक पहुंचा जा सकता है. उर्मिला महादेव मात्रे. ए, मैं कैपल, प्ष्ट, बात करूँ. हाँ तटक सण दी, बुल. अमा, तुम कहे तना उतावली हो रही हो मैडम सर का नाम साफ करने के लिए, हाँ? सप्छावगी चौक. मैं नाम साफ करने के लिए नहीं आई है. मैं तेरा माइडम सर का चावी साफ करने के लिए. तेरी को मालूम किया, उध साल पहले तेरी माइडम ने वो लाल चौक में एक शौचाले का उधगातन किया था. उद घाटन हो गया, शौचाले कभी बना इचने, उदर आपके लोगों से मैं बात कर किया ही, मालूम क्या तेर को? लेडिas लोको कितना ताखलीक होता है, मिरखों का दर्द समझ माते हैं यह titre मेरा रेकडी है, इसके वे मैं इधर पता कने क्या है कि, काय के लिए वो टॉलेत अवी तक बनाने की कःल अभी करना दर, मेर कमेरा काम तेरीच मदद कर रही है मैं, ठीक है, ठीक है, लेकिन एक बात सुनो हमारी, तुम है याद रहे कि तुम उर्मिला महादे मात्रे नहीं हो, तुम ऐसे चो हसीना मली को ये मद भूलना है, समझ कई? जी ठीक है, हम याद रखेंगे, और कुछ? ठीक है, हाँ बई, इधर का इंच ये, तुम है, तुम है, तुम है, जी थे तुम है, पताईए, आपकी क्या सेवा कर सकते हैं? कुछ साल पहले, लाल चौक का जो लेडीज मार्केट है, हमने एक लेडीज टॉट का और घाटन किया था, टॉट कहां है? टाइलेट किधर है मतलब? है कोई बिली थोड़े है, मेडम जो भाग जाएगा, जहाँ होना ची वही होगा नहीं है वहाँ टॉइलेट, इसलिए पूछ रहे हैं आपको दृष्टी ब्रहम हुआ होगा, जा के ठीक से दिखिये, टॉइलेट वही होगा अब मैंने में महें करते हूँ बात अब कैसी बात कर रहे हैं, हाँ, सुई थोड़ी ना ढूंड़ी है हमें कि हम जा के ढूंड ले अच्छी से टॉइलेट की बात करे हैं, हमने खुच जा के चेक्या टॉइलेट वहाँ नहीं है असंबा, कोई बात नहीं, हम अभी अपने आडिटर से चेक करते हैं एक मिनट नमस्कार, मैं आडिटर एसस, आपकी सवाने तक पर देखिए मेडम, आप लोग मैं मेरे साब को बेकार में परेशान कर रही है टाइलेट बना, आपके उधगादन के दस महिने बाद ही बन के तयार हो गया था और हमारे पास पुरे तस्तावेज भी मौजूद हैं, आप एक सकेंड लेजर लाना भाई यह सरकारी ओफिस है या कोई दिमाग का हस्पता ले रहे हाँ, आप रूखिये फ्लीज पूरा हिसाब किताब वाला लेजर आप उपन करके खुदी देख लिए पेज नमबर 42, कांट्रेक्टर का साइन भी है चलिए मादम सर्, जा के उस फर्जी कॉंट्राक्टर को पकड़ते जिसने ये कॉंट्राक्ट बनाया है हाँ हाँ चल चल फटरे है मेरी रुकिए रुकिए रुकिएगा कहां केया ये चाहो रहा रहे इदर सब ऐसे ही है क्या हाँ नमस्कार आप लोगों को कांट्रेक्टर से मिलना था ना आप लोगों की सारी दूधाय आभी खतम की देता हूँ आईए आईए ये देखिए ये देखिए ये रहा लेडीज मार्केट और ये है लेडीज टायलेट मुझे चश्मा और बिना चश्मा कैसे भी दिखो ना साफ साफ बड़ा दिखाय दे रहा है कैसे कैसे कि आपकी टायलेट नहीं बना अरे बिल्ली नहीं है मैडम जो भाग जाएगा हम, ये बहुत सही है चित भी मेरी, पट भी मेरी अंटा मेरे बाप का अही अंटा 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 नहीं नहीं, अफसर भी यही है कांट्राक्टर भी यही है, सब कुछ तो परे कैसे बनेा टॉilet तो आप अपहसीना मलिक है अरे छोड़ना, पुरे देश का दही बना के रखा है तुम जैसे प्राष्टाचारी लोगों ने, गरीब लोगा तो खुन चूस के रखा है, कभी सोचा एक बार के लिए, कि मार्केट लोग में वो औरत लोग की क्या हालत होती रहेगी, बना है न, तुने टॉलेट बना है न हाँ, रुक एक सेकेंड, कल सुबा दस बजे इस टॉयलेट के साथ मेरे को तेरा फोटो चाहिए, वो फोटो में पूरे सोशल मीडा पे डाल लगी, और अगर तू नहीं आया ना कल सुबा तो मैं आएगी इदार, मैं आएगी ना तो तेरे को बहुत बारी पड़ेगा इदेर जाले छुटे है, साफ ने इदेर, मैं क्या बोलती है, ये मेरे केबन में कोई गया था क्या? हम लोगों का मालूम कौन गया था, हम लोग तो आपर साफ सफाई कर रहे थे, हाँ, तकले कवे तू गया था ना सची बोल, ये ट्रांस्प्रांट में किपना कर जाएगा गजब, डायन भी साथ घर छोड़कर तब वार करती है, आप तो अपने घर के आदमी पर सक कर रही है, ये क्यो जाएगा? तो फिर तू गया था क्या मेरी याद में मेरे केबन में? गजब करती है, अनुभव, अनुभव, अनुभव सर आय थे, वहीं वहाँ पर बैटकर कर कर तो अनुभव सर दिस्टून ने आय थे कहीं बक्षी सर ठीक तो नहीं हमारी आखों पर पड़ा भरोसे का पर्दा हमें सच्चाई देखने से रोक तो नहीं रहा तो अभी पता चल जाएगा कि हमारे केबिन में ये क्या कर रहे थे बहुत प्रयास किया था खुद को रोकने का पर सीने पे इतना ज्यादा पोच लेकर कब तक घुमता रहता तो सुचा आज उसे हलका कर दिया जाए क्या पता कहीं आप तक कि हमारा संदेश पहुंच जाए क्या पता आप कहीं से हमें देख रही हूँ हसीना जी हम बस इतना कहना चाहते हैं कि अचानक आपको यूँ छोड़ कर चला जाना और फिर से अचानक क्यों आपके जीवन में वापस आजाना किसी भी दर्ष्ट कोन से शमा के योग ये नहीं है पर हम आपको इतना विश्वास दिलाते हैं हसीना जी कि जितनी भी बार हमने आपका दिल दुखाया उतनी ही बार हम भी उसी दर्ष्ट से घुज़रे हैं हमने भी ओई सहा है जो आपने सहा है बसंतर सिर्फ इतना है कि आपका दर्द आपकी आंकों का पानी कह देता था और एक अब मेह कि अपना दर्दुकुर्ट से भी नहीं कह सके फिर भी अगर आप हमें देख रही है या सुन रही है तो हमारी ये विवश्टा पर समझ कर अगर आप हमें थोड़ा सा भी छमा कर देंगी तो हमारे मन का बोचल का हो जाएगा सिना जी हानुबव सर बोला क्या काम है आपको अर्विला से आपको कैसे पता हमने कॉल किया है हमारा नंबर आपके पास आया कैसे अरे क्या साब तुम भी न अभी अगर मेरे को हसीना मलिक की आक्टिंग करने को बोला है तो उसका फोन भी दिया होगा न तो उसी का फोन है ये और उस पर तुमारा नंबर लिखा हुआ अगया नाम के साथ इसके लिए मालो मेरे को बोलो क्या हुआ वो दर असल उस दिन आपको हसीना जी समझ कर हम बहुत कुछ बोल गए इसलिए अच्छे मा मांगने के लिए कॉल किया था अच्छा वो वो अ उसका कोई बात न रही ना कि सची बोलो तो आज तक किसी ऐसे तुमारे जैसे हंसम आद में ने यिसे अच्छे इतना पयार से बात किया नहीं बस उसी के लिए हम आज सुबत आने आये थे लेकिन आप महां नहें थी ओ तो इसलिए सुछा आये थे ले दुबारा कभी तुमको फोन करने का हो तो करो हां विंदा स्टेंचन ने जी धर्यवाद ये क्या हो रहा है हमारा मन मान क्यों नहीं रहा है कि आसीना नहीं है तो फिर इसके पास हमारा फोन नमबर कहां से आया पता लगा ना होगा हमारा दिल क्यों कह रहा है कि अनुभव सर वो नहीं हो सकते जो बक्षी सर कह रहे है आईए आईए सामने आईए हमारे सामने आईए तो आज हम आपको मिलवाने वाले हैं उन खास महमान से जिन्होंने कहा था कि उन्होंने यहां पर शौचालय बनवाया है तो चलिए जोरदार तालियों के साथ स्वागत करते हैं मिस्टर शृधर शुकला का जी तो जैसा कि आपने हमसे कहा था कि आपने शौचालय बनवाया है ये रही वो जगह कहां है जो चले अरे ये कहां गया अरे यही तो था कल तक यही था हमने खुद खड़े होके बनवाया था भाई कहां गया क्या चूरन समझे हो क्या हुआ अगर कल तक यही था तो काया का हमको तो दिखाये नहीं दे रहा है हम सच करें मेडम टायलेट यही था हमने खुद बनवाय था चार पत्रा उपर उसके बाद नीचे बास बलनी चार मजबूत भरोसे मन टिका हुँ मेडम बड़े बारिश में तूफान में भी नहीं हिलने वाला मतलब सारे मतरियल के गुनवत्ता का जाथ हमने स्वेम से किया था पूरा निरुच्छन किया था मेडम अब यहां पर संबोड भी लगवाय था महिला शोचाल है महिला शोचाल है एक सकिन अड़ बाई साब आप दोनो आप दोनो सुनियेगा सुनियेगा भाई साब हमका कर रहे हैं आप दोनो यही के रहने वाले हैं मतलब लोकल बाशिंदे हैं आप इबताईए कि यहां पर कोई लेडिज टायलेट हुआ करता था कितना जूट बोलाई है नहीं, मैं सही कह रहा हुँ सालों से देख रहा हुआ उनके माहिले साब चाले लेडिज ट्वालेट चार पत्रे उपर चार बाजबली और परदा भी होगा आगे हाँ बताईए माओ, जो बोलना है सोच समझ के बोलो समझ रहे हमारी बात को जूट का साथ देने वाला जूट बोलने वाले से बड़ा दोश्य होता है समझ रहे हो सच बोलो अरे मैडम जी क्या आप भी पितल अब यह लोग यहां के सीधे साधे लोग है पाशिंदे हैं क्यों जूट बोलेंगे अचा कोई बात नहीं है आप सब को इनकी बात भी भरुसा नहीं हो रहा है ना तो हम आप सब के सामने एक ऐसा सबूत पेश करेंगे भी जो निर्विवाद रूप से यह प्रमानित कर देगा कि हम जो कुछ भी कह रहे हैं सौ भीज़ी सच कह रहे हैं सच के सिवा कुछ नहीं कह रहे हैं और यह रहा मैडम जी सबूत आप भी देखिए आप लोग भी देखिए देखिए मैडम जी है ना आप अगया सर तोड़ा पीचे अटना असीना मलिक जी कल आपको पता चल जाएगा कि किस से पाला पड़ा है बहुत पुराने वाले पापी हैं हम अगया मुझसे जो उलजता है ना फिर उलजते ही चला जाता है अब बताईए आप लोग इसमें हमारी का गलती है दरसल में गलती हमारी नहीं है गलती इन लोगों की है पुलिस वालों की दरसल क्या है ना कि टालेट जो है ना उच्चोड़ी हो गया है हमारा कामे टालेट बनाना पर इनका कामे सुरक्षा देना जो नहीं दे पाए देखिए मडम जी अब हमारा इपा यार लिखिए आप पता लगाए और बताएए कि वो कौन है जो हमारे खिलाब यह घिनवना शर्यांतर कर रहा है इन बेचारी महिलाओं का शवचाले ढूल कर इनको दीजिए अरे हम पूछते हैं आप लोग से भी पूछते हैं कि अगर यहां पे महिला शवचाले नहीं था तो क्या अभी तक किसी महिला ने या किसी समात सेवी ने या किसी एक्टिविस्ट ने आपके ठाने में या शहर के किसी भी ठाने में कोई रिपोर्ट लिखवाया? कि नहीं लिखवाया ना मतलब टायलेट था और चोरी हो गया देखिये मेडम जी अब आपको इपता लगा नहीं होगा कि कौन हमारे खिलाब धिनोना शडियंत्र कर रहा है यह जो फूरा मामला है ना सरकारी संपती का है शाम तक का समय देता हूं अगर शाम तक टायलेट ढू जहां तक हम हसीनाजी को जानते हैं चाहे कुछ भी हो वो प्रती दिन इसी समय अपने अब्बू की कबर पर जरूर आती थी अगर उर्मिला उर्मिला नहीं हसीना मलिक है तो आज भी वो जरूर आएंगी कैसी है हसीना जी? संदे तो हमें शुरू से ही था कि आप वो नहीं है जो दिखाने का प्रयास कर रही है और कमाल की अभी नहीं चमता है हम भी थोड़े वक्त के लिए आपके सर्च और छूट के भवर में गुम्रा हो गए आखिरकार सच सामने आई गया राज मेरे सामने है हसीना मलिक हम तो पूरा सच आपको पता चल ही गया पूरा तो नहीं पूरा सच तो आप हमें बताएंगी कि ये सब क्या चल रहा है आखिर क्यों आपको हसीना से उर्मिला बनना पड़ा क्लिक शो लिंक और आखिर को एंजय वाचिंग वाचिंग विडियो तो